हेलो दोस्तों, मैं हूं रसिक धामेलिया। आज आपको मैं ये बताऊंगा कि जेल के अंदर किसकी भक्ति ज़्यादा चलती है, किसका ज़्यादा प्रभाव रहता है। मुझे कैसे पता है? क्योंकि मैं जेल में पंद्रह साल रह चुका हूँ। तीन सौ दो मर्डर केस में जेल में था और मुझे पूरा कानून का ज्ञान हो गया है। तो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, आप लोगों को जागरूक करना चाहता हूँ और जेल के बारे में अवगत कराना चाहता हूँ कि जेल में क्या होता है, जेल में किसकी चलती है। वैसे तो सबसे पहले जेल में जेलर यानी कि सुपरिटेंडेंट की चलती है, क्योंकि उसके हाथ में सत्ता है, पावर है, वो किसी को भी फोल्ड में लेके बैरक बदली करा सकते हैं या कुछ भी जेल बदली भी करा सकते हैं। दूसरे नंबर पे आता है जो डॉन, जो भाई बोलते हैं उसका, क्योंकि उसके पास लड़के लोग भी रहते हैं, उसके नीचे काम करने वाले और उसके पास पैसा भी रहता है। तो जेल दूसरे नंबर पे आते हैं जो भाई लोग, कोई डॉन। और तीसरे नंबर पे आते हैं पैसे वाले, जो पैसा वाले होके जेल में गए उसका नंबर तीसरे में चल भक्ति चलाने में आता है। क्योंकि वैसे तो पैसे वाले जो जेल में जाते हैं वो बहुत परेशान हो जाते हैं, क्योंकि पैसे के पीछे सब लोग उसके पीछे पड़े रहते हैं, उसको दबाते हैं। लेकिन अगर उसको दिमाग है, उसको अगर पैसा खर्च करना आता है तो वो क्या करेगा कि जेल में कोई टपोरी जैसे एक दो इंसान को रख लेगा, उस उसके पीछे खर्चा करेगा और उस उससे दोस्ती बना लेगा। तो उसके हिसाब से उसको कोई टच नहीं करेगा और वो अपने पैसे से अपना रुतबा जमाए रखेगा जेल में। चौथे नंबर पे आता है जो टपोरी टाइप का, जो लुक्खा टाइप का इंसान होता है ना, उसका नंबर आता है। उसकी रोज नहीं चलती, लेकिन वो उसका काम भी नहीं रुकता क्योंकि वो किसी को भी मार मार सकता है, या मतलब ऐसा टपोरी टाइप का इंसान है, उसको मार खाने की भी नहीं पड़ी, ऐसी कुछ नहीं पड़ी, उसकी कोई इज्जत की नहीं पड़ी रहती। तो चौथे नंबर पे वो, वो लुखा टाइप का टपोरी का आता है। वैसे तो कहीं कहीं बार मैंने ऐसा भी देखा है कि जो ऐसा लुखा टपोरी रहता है ना, वो सबसे टॉप पे भी रहता है दबाव में। क्यों? क्योंकि ऐसे लोग जो होते हैं उसकी फैमिली या उसके पीछे कोई आता जाता नहीं रहता है, तो उसको मरने की भी नहीं पड़ी रहती मैं तो मतलब बहुत डेयरिंग वाले हो जाते हैं, वो किसी से नहीं डरते। तो उससे तो भाई लोग या जेलर भी डरते हैं, क्योंकि वो कभी भी किसी को भी तमाचा मार दिया तो वो लोग की तो इज्जत खराब हो गई। अगर डॉन को किसी ने मार दिया तो डॉन की तो इज्जत खराब हो गई जेल में, फिर डॉन की कोई क्रेडिट नहीं रहेगी, कोई दबाव नहीं रहेगा। तो ऐसे को डॉन लोग क्या करते हैं कि उसको कुछ भी पैसा या थोड़ा बहुत कुछ दे के उसको हाथ पे रखते हैं। तो ऐसा जेल की दुनिया में ऐसा लोगों का इस टाइप का चलता है। मेरी जानकारी कैसी लगी आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट बॉक्स में बताइए। जय हिंद, जय भारत।